uposath एक बहुत ज़रूरी प्रक्रिया है जो Buddhist लोगों ने या भगवान बुद्ध ने आरंभ की। राजा बिंबिसार के कहने पे उन्होंने ये क्रिया आरंभ की थी। ये क्रिया पहले से भी होती आ रही है, यानी बुद्ध के समय से पहले भी जो और भी लोग थे इसको करते थे। बेसिकली uposath से पहले एक क्रिया आरंभ की गई, uposath नाम बाद में पड़ा, क्योंकि जो भिक्खु लोग होते थे जिनको भगवान बुद्ध पढ़ाते थे, तथागत पढ़ाते थे, वो जो पढ़ा हुआ है उसको प्रैक्टिस करते थे एक साथ बैठकर, एक साथ बैठ के प्रैक्टिस करते थे महीने में दो बार। फिर उसके बाद वो महीने में चार बार भी हुआ, पूर्णमासी को, अमावस को और दोनों अष्टमियों को। यहाँ इसको पातिमोक्ष के नाम से, यानी प्रति मुख, प्रति जो मुख है उसके नाम से जाना जाता है। उसमें यह नियम बनाया गया कि हर पंद्रहवें दिन कम से कम बैठेंगे अमावस को, और यानी कि जब न्यू मून होगा उस दिन, और जिस दिन फुल मून होगा उस दिन, फुल मून और न्यू मून के दिन वो बैठते हैं। एक बाउंड्री, एक लिमिट बनाई जाती थी पूरी पूरी, उस बाउंड्री में उसको बोला जाता था कि ये पातिमोक्ष की बाउंड्री है, uposath की बाउंड्री है। uposath उसमें बाद में आया है, पातिमोक्ष पहले आया है। पातिमोक्ष क्या है? पातिमोक्ष है भिक्षुओं की और भिक्षुणियों की सभा। उसमें आम आदमी का या इक्कीस तरह के लोगों का उसमें जाना वर्जित था। इक्कीस तरह के लोग उसमें नहीं जा सकते थे, चाहे वो भिक्षु हों या आदमी हों। और वहाँ वो लोग बैठते थे और वो अपनी प्रैक्टिस करते थे कि जो उन्होंने सीखा है उसको वो दोहराते थे, उसको रिपीट करते थे। किसी भिक्खु ने या भिक्खुनी ने कोई गलत काम किया है या कोई गलत काम अनजाने से हो गया है या उसको लगता है कि ये काम उसने किया है और वो गलत है, तो वहाँ उनको वो सुलझाते थे। उसके नियम सारे के सारे बुद्ध ने बनाए, तथागत ने बनाए। उसी के अंदर एक नियम है uposath का नियम। uposath गार भी है, यानी जहाँ uposath करते हैं uposath का नियम भी है। uposath के नियम के हिसाब से बाद में जो गृहस्थ लोग थे उनके लिए भी ये खोले गए। उसके हिसाब से कि सुबह को uposath करने के लिए लोग आते हैं चार दिनों में से, यानी कि दोनों अष्टमियों में और पूर्णमासी में और अमावस में, फुल मून, न्यू मून और अष्टमी दोनों। अष्टमी दोनों का मतलब है एक शुक्ल पक्ष की, शुक्ल का मतलब है जो जब मून ऊपर बढ़ता है उसमें आठवां दिन, और जब मून डाउन होता है उसमें आठवां दिन, काला पक्ष यानी कि जब आधा रह जाता तब। तो uposath के अंदर जो गृहस्थ लोग आते हैं या भिक्खु भी आते हैं, उस दिन आठ सील का पालन करते हैं। वो भिक्खुओं से आठ सील लेते हैं। आठ सील मैंने आपको पहले बताया, पाँच एक बार और तीन एक बार। उन आठों सीलों को ग्रहण करके वहीं रहते हैं वो, और वहाँ Vipassana करते हैं, साधना करते हैं, और सुबह को उठते हैं, सुबह को रात भर Vipassana साधना करके और सुबह उठ के और फिर वो सभ्य सत्ता करके और फिर वहाँ से वो निकलते हैं। अपनी ध्यान साधना मजबूत करते हैं, अपने करेक्टर को, अपने चरित्र को मजबूत करते हैं और अपनी पॉजिटिव पावर्स को बढ़ाते हैं। इसको uposath बोला जाता है। uposath का जो नियम है वो कभी भी आठ दिनों में बनाया जा सकता है और आपको अगर बीच में भी मन करता है इन चार दिन के अलावा तो आप कभी भी uposath का मन कर सकते हैं। भिक्खु के पास जाएं, जो भिक्खु सीलवान है, और उनसे आठ सील लेके इसको करें। मगर पातिमोक्ष जो है वो एक अलग सब्जेक्ट है। पातिमोक्ष जो होता है वो आज भी होता है, जो वर्षावास के समय भिक्खु करते हैं, और इसके बड़े सारे नियम हैं। इसके नियम आने वाले समय पर मैं आपको बताऊंगा। मगर uposath जो है वो बहुत सारे लोग समझते हैं कि इसको उपवास नाम इसका है। उपवास नाम इसका नहीं है। uposath का मतलब है उपपोषत, यानी कि जो कुछ आपने पोषित किया हुआ है उसको उपपोषित करना और उसमें ऐड करना, उसे करेक्ट करना, उसकी रिपेयर करना, इसको uposath बोलते हैं। और uposath में जो नियम आते हैं उनको हम वारित नियम बोलते हैं। वारित नियम का मतलब है जो वारित है व्रत रहने के नियम, यानी आठ जो आपको सील दिए गए हैं वो व्रत सील हैं। उन सीलों में आपको ये चीज़ें नहीं करनी है। उन सारे सीलों को मानने वाला व्रत नियम वाला माना जाता है, और जो व्रत नियम को मानता है, वारित नियम को मानता है, इस व्रत से ही व्रत पड़ा और व्रत हो गया। यानी आज का जो व्रत है वो वारित नियम या व्रत नियम है, व्रत नियम है। व्रत नियम का बढ़ती हो गया कि मैं बढ़ती हूँ, बढ़ती का मतलब फास्टिंग हो गया। लोग साधना तो भूल गए, लोग ध्यान भूल गए, Vipassana भूल गए, मगर उनको जो व्रत और व्रत है वो याद रहा और इसको फास्टिंग में बदल दिया, भूखे रहने में बदल दिया कि भूखे रहने से सारा कल्याण हो जाता है। भूखे रहने का मतलब सिर्फ इतना है कि आपका शरीर काम करे और आप ध्यान साधना करें। भूखे रहने से कभी मन शुद्ध नहीं होता। भूखे रहने से इतना फ़ायदा हो सकता है कि उस दिन आपकी आंतों को थोड़ा रिलैक्स मिल जाए, इंटेस्टाइन को थोड़ा सा रिलैक्स मिल जाए और आपका पेट थोड़ा ठीक हो जाए। बाकी आपका मन भूखे रहने, रहने से साफ नहीं होगा, क्लियर नहीं होगा, उसको कोई फ़ायदा नहीं होगा। आपका पाप और आपका मल तभी दुखे हटेगा जब आप अपने मन को शुद्ध करेंगे, uposath करके, फास्टिंग करके आप Vipassana में बैठेंगे। इसलिए uposath से कोई आदमी समझे या उपवास से, उपवास का मतलब जो होता है उपवास, जैसे मैं हैदराबाद में रहता हूँ और अब मैं दिल्ली आके दो दिन के लिए रहूँ तो मैं कहूँगा कि मैं अब दो दिन दिल्ली में उपवास कर रहा हूँ, या मैं जयपुर चला जाऊँ तो जयपुर में मेरा उपवास होगा, यानी मेन मेरा वास है वो हैदराबाद में है और मैं कहीं भी रहूँगा तो वो मेरा उपवास होगा। इसको उपवास बोलते हैं। उपवास इसलिए बोलते थे क्योंकि जो उपासक लोग थे वो अपना घर छोड़ते थे और घर छोड़ के जो विहार थे उसमें आके रहते थे, इसलिए वो कहते थे कि वास से उपवास में आए हैं, यानी कि बुद्ध के जो विहार है उसमें उपवास कर रहे हैं। मेन उनका जो गांव है, घर है, जो कबीला है जहां वो सिटी में रहते हैं वो है, और वहां से छोड़ के उपवास कर रहे हैं। तो उपवास कर रहे हैं, uposath कर रहे हैं और व्रत नियम नियम कर रहे हैं। तो व्रत से बना व्रत और उपवास जो करते हैं उसको उपवास बोलते हैं। आज की डेट में उपवास का नियम ये हो गया कि आप अपने घर पर रहते हैं तो उपवास नहीं है, वो वास है। अगर आप अपने घर पर रह के भू-, भूखे रहते हैं तो भूखा रहना विकाल भोजन हो गया, वो व्रत नहीं है। क्योंकि व्रत है आपका जब जब आप आठ सीलों का पालन करेंगे, उनसे व्रत रहेंगे तो आपका व्रत है। तो जब भी आप uposath करें तो सबसे पहले उपवास कीजिए। uposath करने का मतलब है कि आप अपने सीलों का मजबूत करेंगे, उन्हें पोषित करेंगे, उसके लिए पहले उपवास कीजिए, बुद्ध विहार जाइए, वहाँ रहिए तो आपका उपवास होगा। फिर आप व्रत कीजिए। व्रत का मतलब है कि आठ चीज़ों से व्रत करना है, आपको अलग रहना है। जब आठ चीज़ों से व्रत रह जाएंगे फिर आप साधना कीजिए, Vipassana कीजिए, तब सारा सिस्टम करेंगे, तब सुबह तक आपका थोड़ा सा मन कोमल और शुद्ध होगा। तो मेरे ख्याल में ये समझ में आ गया होगा आपको कि uposath, उपवास और व्रत और व्रत जो आज की डेट या फास्टिंग है उसमें क्या अंतर है। धन्यवाद।